hello friends, मैं हूँ भोली और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। तो बताइए कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे और आप सभी अपना अच्छे से ख्याल भी रख रहे होंगे। तो चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी खस्ते matar ki kachori. तो अभी तो ठंड का सीज़न है और बहुत सारी मटर आ रही है मार्केट में, तो बनाना बिल्कुल बनता है। तो ये देखिए कितनी खस्ता और बहुत ही टेस्टी ये कचौड़ी बन करके तैयार हुई है। और आप चाहें जितना दिन भी रखिए आप इसे, ये बिल्कुल वैसे ही फूली की फूली रहेंगी सारी कचौड़ियाँ और वैसे ही खस्ती बनी रहेंगी। यकीन मानिए आज की ये वीडियो देखने के बाद आपकी भी कचौड़ी की recipe बिल्कुल इसी तरह से बनेगी और कभी भी आप इसमें फेल नहीं होंगे और बहुत ही टेस्टी आपकी कचौड़ी बन करके तैयार होगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये recipe. तो इसके लिए मैंने सबसे पहले यहाँ पर एक कटोरी मैदा लिया है और ये थोड़ा सा मैदा और है, तो आधा कटोरी से कम है। तो आप जितना भी बनाना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर ले सकते हैं मैदा। अब इसमें आधा छोटा चम्मच मैंने नमक डाला है और एक चौथाई टेबल स्पून यहाँ पर मैंने बेकिंग सोडा डाला है। अब यहाँ पर चार चम्मच तेल डालेंगे मोवन के लिए। तो पहले यहाँ पर मैंने चार चम्मच डाला है, अगर ज़रूरत पड़ी तो और डालते जाएंगे धीरे से। आप यहाँ पर चाहे तो घी का भी मोवन डाल सकते हैं या घी और तेल दोनों मिक्स करके भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो चलिए हाथ से अच्छे से मसल मसल करके हमें इसे एक जैसा कर लेना है सारे, ताकि सारा मोवन जो है अच्छे से मैदे में मिक्स हो जाए। तो देखिए बहुत ही गीला गीला सा लग रहा है ना अभी ये छूने से, जबकि मैंने यहाँ पर अभी पानी का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ मोवन है इसमें। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच घी का यूज़ किया था और, और ना गलती से कैमरा ऑन नहीं हो पाया, इसमें रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई थी। तो आप यहाँ पर जितना भी ज़रूरत पड़े उस हिसाब से आप यहाँ पर मोवन डालिए घी या तेल का, और इस तरह से लड्डू बनना चाहिए इसका, इतना मोवन हमें डालना है। तो जितना अच्छा आप मोवन डालेंगे उतना ही अच्छा खस्ता ये कचौड़ियाँ बनेंगी। अब इसमें हल्का सा गुनगुना पानी डाल करके इसे हमें गूँथ लेना है। तो बिल्कुल सॉफ्ट सा डो लगाना है इसका हमें, जैसे, जैसे हम रोटी और चपाती के लिए बनाते हैं ना आटे का डो, तो बिल्कुल वैसा ही डो हमें लगाना है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है। तो देखिए थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे और इस तरह से इसे मिक्स करते जाएंगे। और ये एकदम स्टिकी सा लग रहा है ना अभी देखने से। तो जैसे ही हम मसलते जाएंगे ये सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगी। और ये देखिए इतना सॉफ्ट है ये, हाथ में अभी एकदम चिपक रही है, लेकिन थोड़ी देर हम ऐसे ही मसलते रहेंगे इसको। तो ये देखने में आपको अभी लग रहा होगा कि बिल्कुल गीला है, पर इस, इसे इस, ऐसे ही हम मसलते रहेंगे और ये एकदम सॉफ्ट हो जाएगी।
तो ये देखिए, पानी को इसने अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया है और ये बिल्कुल सेट हो गई है। तो अब इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। ढक करके इसे साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पर एक मिक्सी के जार में मैंने एक कटोरी मटर डाला है, दो हरी मिर्च है और एक इंच अदरक का टुकड़ा है। तो इसे हम बारीक बारीक काट करके डाल देते हैं इसी में। थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ हैं, इसे भी इसी में डाल देते हैं और इन सब का हमें एक दरदरा सा पेस्ट बनाना है। तो एकदम फाइन नहीं पीसना है हमें। तो ये देखिए मैंने इस तरह से इसे पीस लिया है दरदरा सा। यहाँ पर एक चम्मच साबुत धनिया डालेंगे और दो चम्मच सौंफ डालेंगे। तो साबुत धनिया डालने से ना इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है, तो आप ज़रूर डालिए इसे, आपके पास है तो। एक टेबल स्पून यहाँ पर जीरा है। सारे मसालों को हमें अच्छे से भून लेना है, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, हल्की सी इसकी इसमें से खुशबू आने लगे और इनका मॉइस्चर जो है वो ख़त्म हो जाए। तो बस दो मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है। तो अब इसमें से अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इन्हें हल्का दरदरा सा कूट लेंगे, या आप मिक्सी के जार में डाल करके पीस भी सकते हैं, लेकिन हल्का दरदरा ही रखिएगा। बहुत ज़्यादा बारीक करने से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा नहीं आता है। अब इसी कढ़ाई में हम एक छोटा चम्मच तेल डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हींग है, हींग से भी इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। फ्लेम को हम लो ही रखेंगे, नहीं तो मसाले जल जाएंगे जल्दी से। अब हमने जो मटर पीस करके रखा था उसे भी इसी में डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे भून लेंगे। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेल का यूज़ नहीं करना है हमें। अब इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देंगे, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर है, या आप यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और दो टेबल स्पून यहाँ पर मैंने बेसन डाला है। एक टेबल स्पून यहाँ पर अमचूर का पाउडर है। आधा टेबल स्पून यहाँ पर काला नमक डाल रही हूँ मैं, आप चाहें तो यहाँ पर सादा नमक भी डाल सकते हैं और इसे टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए आप। अब हमने जो मसाला पीस करके रखा था उसे डाल देंगे। तो मसाला बहुत ज़्यादा हो गया था तो उसमें से मैंने सिर्फ डेढ़ चम्मच डाला है। अब सारे मसालों को हमें थोड़ी देर के लिए भून लेना है ताकि इसमें जो मॉइस्चर है ना वो ख़त्म हो जाए और अच्छे से इसका फ्लेवर भी आ जाए मसालों का। तो मसालों को मैंने तीन से चार मिनट के लिए भून लिया है और अब गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। तो देखिए पाँच मिनट के बाद में ये अच्छे से ठंडी हो चुकी है। अब इसमें से हम छोटी-छोटी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए नींबू के साइज़ का हम बना करके इसे तैयार कर लेंगे, तो इससे बहुत ही आसानी होगी हमें। तो ये लीजिए सारे बॉल मैंने इस तरह से बना करके तैयार कर लिए हैं। और अब चलते हैं मैदा की तरफ। तो मैदा भी हमारा अच्छे से सेट हो गया है। अब इसे थोड़ा सा और मसल लेंगे हाथ से अच्छे से।
और ये देखिए बहुत ही स्मूथ है ये। हमें इसे नरम इसलिए रखना है क्योंकि हमें इसे हाथ से ही फैलाना है। तो अब जितना हमने मटर का बॉल बना करके तैयार किया है ना, उसे थोड़ा सा साइज़ में बड़ा हमें इसका लोई काटना है। तो ये देखिए बॉल इतनी इतनी बड़ी है, इससे बड़ी साइज़ में हमें लगभग डबल साइज़ में हमें मैदा का लोई लोई काटना है ताकि स्टफिंग जो है इसके अंदर आसानी से आ जाए। तो अब इस तरह से हमें हाथ से इसे फैला लेना है। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट है आटा, इसलिए आसानी से ये फैल जाती है। और अब इसके बीच में हमें एक स्टफिंग रखना है उठा करके और इस तरह किनारे से पकड़ते हुए इसका मुंह हमें बंद कर लेना है। और ऐसे लंबा पकड़ करके आप थोड़ा सा खींचते जाइए लोई को और जितना भी एक्स्ट्रा है आटा उसे हटा देंगे हम और इस तरह से बीच पकड़ करके इसी में ज्वाइंट कर देंगे। और अभी इसे हम नहीं फैलाएंगे, इसे ऐसे ही भर करके रख देते हैं साइड में। और बीच को हमें ज़्यादा नहीं फैलाना है, किनारे जितना हो सके हम फैलाते जाएंगे। बीच को हमें पतला नहीं करना है, नहीं तो लोई जो है वो फट जाएगी बाद में। तो देखिए बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो इसी तरह सारे स्टफिंग भर करके हम तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए सारी स्टफिंग भर करके तैयार है। और इधर मैंने तेल भी चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तो तेल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। और अब कचौड़ी फैलाते जाएंगे हम इस तरह से। तो आप हथेलियों के बीच में रखते जाइए और इस तरह जितना पतला हो सके आप इसे फैलाते जाइए। तो अच्छे से दबाते हुए इसे हमें फैला लेना है। जितना ज़्यादा आप दबा करके इसे फैलाएंगे ना, उतनी ही ज़्यादा आपकी कचौरियाँ फूल फूल करके ऊपर आएगी। तो ये देखिए अच्छे से इसे प्रेस करते जाइए हल्के हल्के हाथ से। और बहुत ही पतली ये बन करके तैयार हो गई है। ये देखिए, तो जितनी भी कचौड़ियाँ मैंने बनाई सारी की सारी कचौड़ियाँ फूली और एक भी फटी नहीं किनारे से भी और बीच से कहीं से भी। बहुत ही अच्छी कचौड़ी बनी हमारी। तो चलिए अब इसे तल लेते हैं। तो तेल बिल्कुल ठंडा है अभी, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। और अब एक एक करके इसमें हम कचौड़ियाँ डालते जाएंगे। तो देखिए तेल बहुत ही हल्का सा गर्म हुआ है हमारा। और कचौरी डालने से आपको समझ में आ रहा होगा कि तेल कितना गर्म है। बिल्कुल हल्का गुनगुना सा रखना है हमें तेल, तेल का टेम्परेचर। और एक बार में जितनी कचौरियाँ आप डाल सकते हैं इसमें, कढ़ाई में आपकी जितनी आ सके आप उतनी डाल दीजिए इसमें।
और इन्हें लो फ्लेम पर ही अच्छे से सिकने दीजिए। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर ही इसे हमें सेकना है लास्ट तक। फ्लेम को हाई बिल्कुल भी नहीं करना है। और ये नीचे से थोड़ी थोड़ी सिक चुकी है। और ये देखिए, अब ये तैर करके ऊपर आने लगी है। इस तरह से हल्का हल्का आप तेल डालते जाइए इसके ऊपर। कोई भी एक छोटा सा चम्मच ले लीजिए और इस तरह से तेल डालते जाइए। और देखिए, बहुत ही अच्छी फूल रही है हमारी सारी कचौरियाँ। और अब इसे हम पलट लेंगे। तो दोनों तरफ़ से हमें इसे पलटते हुए अच्छे अच्छे से गोल्डन कलर आने तक तल लेना है। तो एक बैच को तलने में लगभग दस मिनट लग गया है। तो इसे दोनों तरफ़ से मैंने अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक तल लिया है। देख लीजिए, इसका बहुत ही प्यारा कलर आया है। इस तरह से तेल थोड़ा थोड़ा आप उछाल करके डालते जाइए इसके ऊपर। और कलर देख के ही आपको समझ में आ रहा होगा कि कितनी टेस्टी और कितनी खस्ता बनी है। और सारी कचौरियाँ बहुत ही अच्छे से फूल रही है, देखिए। तो दोनों तरफ़ घुमा करके मैंने लगभग तीन से चार बार इसे पलट पलट करके सेक लिया है। और ये लीजिए, तैयार है हमारी कचौरी। इसका कलर देखिए आप। और ये बिल्कुल भी फटी नहीं है कहीं कहीं से भी। और खाने में बहुत टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी है ये। आप इस तरह से बनाएँगे तो कभी भी आपकी कचौरियाँ नहीं बिगड़ेंगी। और दूसरा बैच आप जब भी डालिए, अच्छे से श्योर हो जाइए, गैस को बंद कर लीजिए और तेल को अच्छा ठंडा हो जाने दीजिए। और ये देखिए, दूसरा बैच हम डाल रहे हैं तो बिल्कुल ठंडा है तेल, एकदम हल्का सा गुनगुना है। बहुत ज़्यादा गर्म तेल में नहीं डालना है इसे। और लीजिए, इस तरह से हम दूसरा बैच भी तल करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, आपके सामने ही मैंने जितनी भी कचौरियाँ बनाई, सारी की सारी एक जैसे ही फूल करके वापस आई है। और लीजिए, तैयार है हमारी गर्मा गर्म matar ki kachoriyan. आप इसे कभी भी इंजॉय कीजिए अपनी फैमिली के साथ में, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करना ना भूलें। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।